हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DC vs SRH dream11 gl की। दोस्तों, इस मैच में हम देखेंगे कि कौन सी ग्रैंड लीग की टीम्स हम कर सकते हैं, किन प्लेयर्स को हम कैप्टन कर सकते हैं, क्या कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं। उस कॉम्बिनेशंस को आप यूज़ कर सकते हैं कुछ हल्का हल्का डिफरेंट करके, या अपने हिसाब से भी जो आप चाहें वो चेंज करके और अच्छी से अच्छी रैंक्स लाने की कोशिश कर सकते हैं। एक चीज़ जो काफ़ी लोग गलती करते हैं, मैं देख रहा हूँ सिर्फ मेगा gl खेल रहे हैं, जिसमें ऑफकोर्स प्राइस देख कर कि बहुत ज़्यादा है, पर आप करोड़ों को मत देखिए। छोटी वाली जो ग्रैंड लीग होती है जिसमें पाँच छः हज़ार लोग हैं, उसमें मैं देख रहा हूँ कि मेरे लोग ऑलरेडी एक दो जीत चुके हैं जो यहाँ पे वीडियो देखकर खेल रहे हैं। कल भी मुझे मैसेज आया था, तीन दिन पहले भी आया था, और उम्मीद करता हूँ आप भी वो छोटी gl टारगेट करोगे। एक बार मैं फटाफट से आपको गो थ्रू करवा देता हूँ। यहाँ प्लेयर बैटल से ये प्लेयर बैटल्स आप देख सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्प होगी। मैंने इसको एक्सप्लेन किया है विद शॉर्ट स्मॉल लीग का analysis, और वो मैंने आपकी वीडियो ऑलरेडी डाल दिया। अगर आपने नहीं देखी है इसी चैनल पे आप देख सकते हो। नए हो तो चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करना, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करके मोटिवेट करना। ये जो मैचेस हैं अभी थोड़े अजीब तरीके से चल रहे हैं, काफ़ी अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हो रही है, लेकिन यही अनएक्सपेक्टेड चीज़ें ग्रैंड लीग को इंटरेस्टिंग बना देता है। कल जिसने ईशान किशन को लिया होगा मस्त रैंक आई होगी, पोलार्ड को लिया होगा मस्त रैंक आई होगी। हमने भी पोलार्ड को बहुत कॉम्बिनेशंस में लिया था, लेकिन उस टाइम पे मुझे नहीं पता था ईशान किशन खेलेंगे जब मैंने वीडियो बनाई थी। तो ये टेलीग्राम का अपडेट इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज आपको अपडेट मिलेगा पूरे टाइम पर, आपने टेलीग्राम में आ जाना है। यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से आपने टेलीग्राम में आ जाना है इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन से। एज़ यूजुअल एक सिंपल स्टार्ट करते हैं। इसमें हम मान के चल रहे हैं कि दिल्ली कैपिटल्स जो कि एक स्ट्रॉन्ग टीम है इस मैच में, वो उल्टा फेर उलट फेर हो रहा है उनके ऊपर, यानी कि सनराइजर्स के ओपनर्स चेस कर देते हैं सारा टारगेट जो दिल्ली सेट करता है। अब मान के चलते हैं दिल्ली ने 160 बनाए, लेकिन आके बेस्ट्रो वार्नर तगड़ी फॉर्म में है, वो पूरा टारगेट चेस कर देते हैं। आप वन फोर्टी ले लो, वन फिफ्टी ले लो, वन सिक्सटी आपके ऊपर है, लेकिन बेस्ट्रो और वार्नर सारा चेस कर रहे हैं। पहली चीज़ मैंने करी, उन दोनों को पिक कर लिया। अब क्योंकि बेस्ट्रो और वार्नर सारा चेस कर रहे हैं, हमारे लिए दिल्ली कैपिटल्स के बॉलर्स का कोई फ़ायदा नहीं है इस मोड में, इस टीम में। क्यों इस कॉम्बिनेशन में फ़ायदा नहीं है? जब ओपनर्स ही आउट नहीं हो रहे, किसी बॉलर को विकेट नहीं मिल रही, ठीक है। लेकिन दिल्ली के एक डेढ़ सौ, एक सौ साठ बने हैं तो उनकी विकेटें गिरेंगी। पहली इनिंग्स में बल्लेबाजी अगर वो कर रहे हैं, आप देखो टॉस के बाद ही पता लगेगा कौन पहले बल्लेबाजी गेंदबाजी कर रहा है, ये रोज़ मैं आपको बताता हूँ, बट ये एक अजम्पशन है। जो भी चेजिंग टीम हो आप उस पर भी ये बना के चलें। काफ़ी बार आप देखोगे ऐसा भी हो जाता है कि ओपनर्स ही मैच जिता देते हैं या एक आध दो विकेट पर मैचेस खत्म हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखोगे दिल्ली कैपिटल्स के बॉलर्स का फ़ायदा नहीं है। हम ऐसे बॉलर लेंगे जो ज़्यादा लोग ले ही नहीं रहे। रशीद खान, खलील, भुवनेश्वर, तीन बॉलर सनराइजर के, तीनों का सिलेक्शन 50 से कम है। इसके अलावा टी नटराजन है और मोहम्मद नबी। मोहम्मद नबी का मुझे लगता है इंपॉर्टेंट रोल रह सकता है आज के मैच में। एक लोन ऑफ स्पिनर टीम में खेल रहे हैं और दिल्ली की टीम में बहुत लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो आप इनको अपनी टीम में मिनी gl ग्रैंड लीग वगैरह में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
कुछ ऐसा हमारा यहाँ पे टारगेट बन गया। हमने क्या किया, वार्नर बेस्टो का मान के चला कि वो सारा चेस कर रहे हैं, डीसी के बॉलर्स इस कॉम्बो में लेने की ज़रूरत नहीं है और top four run makers of हमें दिल्ली कैपिटल्स यहाँ टारगेट करने हैं, क्योंकि भैया विकेट्स नहीं जा रही तो जो उनके रन्स कर रहे हैं वही पॉइंट्स मैक्सिमम दे रहे हैं, ठीक है। अगर यहाँ ये चेस करते हैं तो आपकी कंप्लीट टीम है ये, कोई इसके ऊपर नहीं आ सकता। बस फ़र्क इतना पड़ सकता है कि अगर इनमें से बाई चांस किसी बॉलर का ऑफ डे जाता है, इकोनॉमी ख़राब हो जाती है, वहाँ गेम बिगड़ सकती है। ये बहुत रेयर चीज़ है, बट ऐसे भी हो सकता है। टॉप फोर रन मेकर्स में जनरली कौन आना चाहिए? दिल्ली के अच्छे बैट्समैन, जो कि आप मान के चलो शिखर धवन हो सकते हैं, ऑफकोर्स यहाँ पर श्रेयस अय्यर हो सकते हैं, ऋषभ पंत आप लेना चाहिए ले सकते हैं। एक आधा आप इसमें डिफरेंशियल प्लेयर चाहो तो अक्षर पटेल टाइप को ले सकते हो। अक्षर पटेल को लोग ऐसी टीम में ट्राई नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अक्षर पटेल टॉप फोर स्कोरर्स में आ नहीं सकते। हेटमेयर को ले सकते हो। इवन कि आप अक्षर पटेल को लेने का क्या फ़ायदा हो सकता है, मान लो कि 150 का टारगेट है और हैदराबाद चल रही है 140 पे जीरो पे, लेकिन फिर आके अक्षर ने विकेट ले ली तो वो सीधा ड्रीम टीम में आ जाएंगे। ऐसा कॉम्बिनेशन बन जाएगा उस केस में। आप मान के ये मतलब अगला कॉम्बिनेशन आपको दिखा रहा हूँ, मान के चलो कि यहाँ पे वही टारगेट है, जॉनी बेस्टो 20-25 करके या तो आउट हो जाते हैं या मान लो कि 15-20 करते हैं, ठीक है। तो इसमें आप या तो बेस्टो को ले सकते हो एज अपना कैप्टन वाइस कैप्टन, क्योंकि अगर आपको लगता है बेस्टो पांडे की पार्टनरशिप होगी ये कॉम्बिनेशन, अगर आपको लगता है वार्नर पांडे की होगी तो ये कॉम्बिनेशन, ठीक है। विकेट एक लेके जा रहा है कोई, मैंने ये मान के चला इसमें अक्षर लेके जा रहे हैं तो अक्षर को पिक कर लिया। अब हुआ क्या, क्योंकि सनराइजर चेस करते करते एक विकेट गिर रही है, वो बॉलर मैंने ले लिया जो मुझे लगता है विकेट लेगा, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन में आपको जो बॉलर लगता है वो लो दिल्ली का। साथ में आप क्या करो, बेस्ट्रो को लेना है बेस्ट्रो को लो, अगर लगता है आपको कि कुछ रन करेंगे, लगता है टोटली फेल हो जाएंगे, स्टार्टिंग में ही आउट हो जाएंगे, तो आप एक ऐसा बॉलर लो जो दिल्ली से ओपनिंग बॉलिंग करेगा और बेस्ट्रो को हटा के ऋषभ पंत यहाँ डाल सकते हो। उस केस में भी आपको क्या करना है, एक बॉलर दिल्ली का और बाकी रन वाले प्लेयर लेने की कोशिश करनी है। ये कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी अच्छा लगा और यूनिक लगा। इसमें मैंने क्या माना कि भैया वार्नर बेस्ट्रो का हमने एक मैच देखा था ना, आपको दिखाता हूँ अभी, लास्ट सीजन का ipl 2019 का मैच नंबर 30, ये हुआ था कि सनराइजर्स को टारगेट मिला था 156 का, सनराइजर चेस कर रही थी मजे से, वार्नर बेस्ट्रो ने इतना तगड़ा खेला, 51-41 किए, उसके बाद आगे सभी प्लेयर आउट हो गए सनराइजर्स के। क्यों? सनराइजर्स का मिडल ऑर्डर बहुत वीक है, इस सीजन भी आपको पता है ये प्रॉब्लम है उनके लिए। तो यही अगर आज भी होता है कुछ ऐसा टीम देखते हैं क्या हो सकता है। तो यहाँ मान लेते हैं वही हुआ, वार्नर बेस्ट्रो अच्छा खेले काफ़ी, वार्नर ने थोड़ा बहुत 50 कर दिया लगा लो, और यहाँ से दिल्ली के हमने ले लिए बैट्समैन, या आपको कोई बॉलर लेना है फॉर एग्जांपल रबाडा, रबाडा को भी कैप्टन कर सकते हो। और साथ में मैंने दिल्ली के मैक्सिमम बॉलर्स कवर करने की कोशिश किया, क्योंकि कोलैप्स होगा तो दिल्ली के बॉलर्स फ़ायदा उठाएंगे, ठीक है, ये मैंने कर लिया है। ईशांत शर्मा अगर आपको लगता है आज खेलेंगे, मैंने उनको नहीं लिया है स्पेसिफिकली because मैं मान के चल रहा हूँ बेस्टो वार्नर अच्छा करते हैं और ईशांत मेजोरिटी अपने ओवर्स मेरे हिसाब से 3 ओवर पावर प्ले में करेंगे अगर फिट हैं तो, अगर वो नहीं तो आवेश खेलेंगे, लेकिन आज हाई चांसेस हैं कि ईशांत शर्मा खेलने वाले हैं आवेश की जगह। एक कॉम्बिनेशन अब हम ऐसा देख रहे हैं कि दिल्ली का टॉप ऑर्डर एकदम फेल हो जाता है। दिल्ली के टॉप ऑर्डर में कौन आते हैं? शिखर धवन, पृथ्वी शॉ। तो अगर ये होता है तो आप सीधा इन 73% से तो आगे होना भैया, क्योंकि आपने उनके मान के चला है कि कोलैप्स हो रहा है। अब इनका कोलैप्स होता है, लेकिन इनको आके संभाल कौन रहे हैं? इनको आके इनका मिडल ऑर्डर संभाल रहा है, जिसमें ऋषभ पंत भी आ गए, श्रेयस अय्यर आ गए, शिमरॉन हेटमेयर आ गए, ठीक है। अब क्योंकि इनका टॉप ऑर्डर फेल हो रहा है किसका, दिल्ली का, तो यहाँ पे ओपनिंग बॉलर कौन हो सकते हैं, खलील अहमद और भुवनेश्वर कुमार विकेटें निकाल रहे हैं, क्योंकि अगर दो टॉप ऑर्डर के उनके प्लेयर फेल हो रहे हैं, इनफैक्ट अगर आप हेटमेयर भी मान लो कि चलो फेल हो जाते हैं तो भी आप ये लेके चल सकते हो, क्योंकि हेटमेयर का पता नहीं है वन डाउन है या थ्री डाउन, वो थोड़ा डिपेंड करेगा इनकी टीम स्ट्रेटेजी के ऊपर। पहले मैच में वन डाउन आए थे, दूसरे मैच में पंत वन डाउन आए थे, अय्यर भी आ जाए तो मैं हैरान नहीं होऊंगा। लेकिन उसके बाद ये अच्छे खासे रन कर देते हैं, एंड में आके स्टोइनिस फिनिशिंग करेंगे इनकी, अक्षर बॉलिंग करेंगे तगड़ी प्लस फिनिशिंग कर सकते हैं, उनको ले लिया। मोहम्मद नबी को भी मैं यहाँ ले रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ से फिर हम रबाडा को पिक करते हैं और इधर से हम पिक करते हैं वार्नर को और बेस्ट्रो को। तो ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन उस केस में हमारा बन जाता है। इसमें एजम्पशन क्या लिया हमने, इसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको दोगे, श्रेयस अय्यर और ऋषभ पंत या हेटमेयर को, ठीक है, इनको भी कर सकते हो। तो ये तीन प्लेयर इसमें आपके टारगेटेड रहेंगे क्योंकि ये इनको संभाल रहे हैं दिल्ली को, जल्दी विकटें जा रही हैं, उसके बाद ये टॉप स्कोर कर रहे हैं दो प्लेयर्स इनमें से, मार्कस स्टोइनिस और अक्षर। एक तो ये कर सकते हैं कि फिनिशिंग कर दें इस मार्कस स्टोइनिस, अक्षर को एज बॉलर भी कह सकते हो और कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं फाइव डाउन पे भी। और फिर हमारे पास दो बॉलर भी कवर रहते हैं दिल्ली के। अब यहाँ पे ये दोनों भी अच्छा स्कोर कर दें तो बढ़िया, नहीं करते थोड़े बहुत करते हैं, अक्षर आके विकेट ले लेते हैं, थोड़े बहुत पांडे रन कर देते हैं, तो पांडे को भी ले सकते हो मोहम्मद नबी की जगह। बट बिकॉज मैं क्योंकि सनराइजर्स के भी बॉलर कवर करके चल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैंने स्टोइनिस तक को लिया है कि स्टोइनिस फिनिशिंग कर रहा है तो मतलब इनकी तीन चार विकेटें तो गिरी रही हैं, उसमें मैंने नबी, भुवनेश्वर, खलील को पिक किया है। हल्का सा फ्री स्टाइल प्लेयर्स आप ट्राई कर सकते हो, उसमें एक दो ऊपर नीचे कर सकते हो। बेसिक मोटिव क्या था, श्रेयस अय्यर ऋषभ पंत या श्रेयस अय्यर हेटमेयर का कॉम्बिनेशन इसमें आपको बनाना है। इवन कि ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन आप बना सकते हो अगर आपको लगता है कि टॉप ऑर्डर इनका जो है उसमें धवन टिकेंगे और उसके बाद मिडिल ऑर्डर के दो प्लेयर्स, मान लो धवन तीस करते हैं, पार्टनरशिप करते हैं वन डाउन के प्लेयर के साथ और श्रेयस अय्यर और पंत इसमें अच्छा करते हैं। हेटमेयर मैंने अज्यूम किया इसमें थ्री डाउन आएंगे, लेकिन कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है, वो वन डाउन भी आ सकते हैं, देख के चलिएगा। वार्नर इस कॉम्बिनेशन में नहीं है, इसीलिए मैंने वार्नर की को अगर नहीं लिया है, रबाडा को पिक किया, नॉर्जे को पिक किया, ओपनिंग बॉलर्स फ्रॉम सनराइजर्स, ताकि जो विकेट ले उसे विकेट मिले फ्रॉम दिल्ली कैपिटल्स। यानी कि एक अफगान डुओ का हम बनाएंगे कॉम्बिनेशन सनराइजर्स के फेवर में। इसमें हम मान के चलेंगे सनराइजर्स ने रन किए हैं पहले थोड़े बहुत, ज़्यादा नहीं किए 140, लेकिन उसमें मोहम्मद नबी और रशीद की फिरकी उनको मैच जिता देती है, ठीक है। तो इसमें बेस्ट ऑफ वार्नर को पिक करते हैं, पांडे जी को पिक करते हैं, टॉप थ्री उनका इंपॉर्टेंट है, जैसे बताया इसमें नबी और रशीद को पिक करेंगे, दोनों रन्स भी कर सकते हैं, आपको पता है रशीद भी लास्ट में आकर रन्स मार लेते हैं, ठीक है। साथ में एक खलील को पिक कर लेते हैं, नटराजन को पिक कर लेते हैं, ठीक है। If you want Bhuvneshwar, go for Bhuvneshwar also. तो ये कॉम्बिनेशन मेरे सनराइजर्स से हो गए, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ ओनली 140 बने थे, तो बैट्समैन को नहीं मैं कैप्टन करूंगा, नबी और रशीद को करूंगा इसमें। लेकिन दिल्ली फॉल्ट कर रही है, एक, एक दो बैट्समैन उनके लो और एक दो ऑलराउंडर लो, क्योंकि सनराइजर के भी 140 ही बने हैं, दिल्ली के बॉलर भी कवर करने ज़रूरी हैं। वेरी आप कह सकते हो strange combination, but strange combination work in grand league always. Shikhar Dhawan आ गए, ठीक है, यहाँ से दिल्ली के बॉलर भी चाहता हूँ, रबाडा आ गए, नॉर्जे आ गए, या नॉर्जे की जगह मिश्रा जी को ट्राई करते हैं एक में, मिश्रा जी आ गए, और साथ में आपको जो भी प्लेयर लेना है उसको ले सकते हो। मान लो लगता है आपको पृथ्वी शॉ चलेंगे, पृथ्वी शॉ को ले लो, हेटमेयर लगता है हेटमेयर को ले लो, एक बॉलर और चाहिए नॉर्जे को ले लो चाहे।
This sort of combination Sunrisers आती है 140 करती है, टॉप ऑर्डर ठीक खेलता है लेकिन middle order as usual collapse करता है। Nabi Rashid can score some run also और आके अपनी स्पिन से विकेट्स लेंगे। दिल्ली को 140 का टारगेट मिलता है लेकिन वो चेज नहीं कर पाता, धवन की 50 होती है बट बाकी दिल्ली के प्लेयर्स नहीं चलते, ये इसमें एजम्पशन है। एक आधा दिल्ली का बैट्समैन इसमें इंक्लूड कर सकते हो फॉर एनी बॉलर और एनी यहाँ पे इनमें से भी बॉलर कोई ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दिल्ली का एक आधा बैट्समैन इसमें बढ़ा सकते हो। एक मैंने दिल्ली के फेवर में ये भी कॉम्बिनेशन बनाया था, आपको दिखा देता हूँ। इसमें एज्यूम किया कि दिल्ली के जो टॉप थ्री हैं वो काफ़ी अच्छा खेलते हैं और दिल्ली के बॉलर्स भी अच्छा करते हैं, यानी सनराइजर्स के फेवर में नहीं है ये। चारों ओवरसीज प्लेयर सनराइजर्स के मैंने जो मुझे लगता है इस मैच में खेल सकते हैं, देखो विलियमसन भी आ सकते हैं आज, फिट हैं तो अगर वो आते हैं उनको फिट करेंगे इस टीम में। तो ये मेरा बनता है कॉम्बिनेशन। थोड़ा ऐसा है कि इसमें सनराइजर्स ठीक ठाक ही कर रही है, उतना खास नहीं। दिल्ली के जो प्लेयर हैं बॉलर स्पेशली बहुत अच्छा कर रहे हैं, आउट कर रहे हैं जल्दी इनको। फिर शिखर धवन, शॉ और हेटमेयर सारा टारगेट चेस कर देते हैं, जिसमें शिखर धवन नॉट आउट रहते हैं लास्ट तक, पहले आके शॉ तीस करते हैं और इनके साथ तीस चालीस फिनिशिंग कर देते हैं हेटमेयर, बाकी सारे रन सत्तर तक लगा लो धवन ने किए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको इन सब कॉम्बिनेशन से कुछ हेल्प मिल रहा है, कुछ आइडिया मिल रहा है, कुछ सोच मिल रही है और उम्मीद करता हूँ आप अच्छा करेंगे। आप मुझसे ग्रैंड लीग टीम में या यानी ग्रैंड लीग एनालिसिस में कुछ एक्स्ट्रा चाहते हो, जैसे कुछ भी, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं इंप्लीमेंट करके और इसको बेहतर बनाना चाहता हूँ। Hope you will like the video, analysis को यूज़ करोगे, अच्छा करोगे। God bless you.